अगर आपको मोटिवेशनल वीडियो या कहानिया देखना पसंद हैं तो हमारे नए चैनल सौरब ओफिशल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हम पाकिस्तान के बारे में हर रोज अखबार में कुछ ना कुछ पढ़ते ही रहते हैं किसी जमाने में पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा था लेकिन 1947 में दोनों देशों में बटवारा हो गया बटवारे के बाद से ही हिंदुस्तान पाकिस्तान एक दूसरे के जानी दुस्मन बन कर दुनिया के सामने आये दोनों एक दूसरे की इस्जत की धज्जियां उड़ाने का कोई भी मौकर नहीं छोड़ते भारत पाकिस्तान पर आरोप लगाता रहा है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के खिलाफ आतंक वादियों को जगह दे रहा है जबकि पाकिस्तान भी अपने वहां होने वाली आतंकी घटनाओं के लिए भारत को ही जिम्मेदार मानता है तो चलिए आज हम पाकिस्तान के बारे में कुछ ऐसी बातें जानने की कोशिश करते हैं जो शायद आप नहीं जानते मैं हूँ सौरब आप देख रहे हैं रिवीलिंग आइस चलिए शुरू करते हैं पाकिस्तान भारत से 14 अगस्ट 1947 में अलग हुआ और सन 1957 में इसलामिक गणराचिप बन गया पाकिस्तान आवादी के मामले में दुनिया में छटा इस्तान रखता है पाकिस्तान का अधिकारिक नाम इसलामिक रिपब्लिक आफ पाकिस्तान है पाकिस्तान में गड़तंत्र दिवस 23 मार्च को मनाया जाता है जिसे पाकिस्तान दिवस भी कहते हैं भारत की हीतर है अकेले पाकिस्तान में 60 से अधिक भाशाएं बोली जाती है पाकिस्तान के रास्टिय गान की धून एक ऐसी धून है जिसे दुनिया की तीन सीर्स धूनों में पहला इस्थान प्राप्त है महीलाओं के लिए असुरक्षित देसों की सूची में पाकिस्तान तीसरे नमबर पर आता है और वही भारत चौथे नमबर पर 2030 में इंडोनेशिया को पचार पाकिस्तान विस्व में सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी वाला देश बन जाएगा पाकिस्तान की रास्टिय भाषा उर्दू है जबकि आधिकारिक भाषा इंग्लिस है दुनिया में 50% से जादा फुटबॉल अकेला पाकिस्तान ही बनाता है 1965 में कश्मीर मुद्दे पर भारत और पाकिस्तान के बीच दूसरा युद्ध हुआ था 17 दिनों तक चले इस युद्ध में दोनों तरफ से हजारों लोग खाया लुए और मारे गए इतिहास में रदुतिय विश्युद्ध के बाद ये दूसरा सबसे विनासकारी युद्ध माना जाता है 1965 के युद्ध में भारत और पाकिस्तान दोनों ही अपनी अपनी जीत का दावा करते हैं जिसकी समापती सोवियत संग और युनाइटेड स्टेट्स के बीच में पढ़ने के बाद हो पाई थी पाकिस्तान के पास दुनिया का सबसे बड़ा एंबुलेंस नेटवर्क है जिसे एथी फाउंडेशन चलाता है जिसका नाम किनीस बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज हो चुका है आप यकीन नहीं करेंगे पर पीसी का पहला वाईरस दो पाकिस्तानी भाईयों ने बनाया था ब्राड बेंड इंटरनेट सिस्टम की बात करें तो पाकिस्तान के पास दुनिया का चौथा सबसे बड़ा ब्राड बेंड इंटरनेट सिस्टम है पाकिस्तान में इंटरनेट का उपियो करने वाले लोगों की संख्या कम ही है मगर आपको यह जानकर हैरानी होगी कि पौर्म सर्च करने में पाकिस्तान का पहला स्थान है यहां हर 7 सेकेंड में एक बच्चे का जन्म होता है पाकिस्तान की सेना दुनिया की छटी सबसे बड़ी सेना है पाकिस्तान को विद्रोही गतिविदियां फैलाने और आतंकवादी संगेठनों से जुड़े होने के कारण खतरनाग देशों की स्रेणी में भी गिना जाता है पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को नुकलियर पावर भी हासिल कर ली थी और नुकलियर पावर हासिल करने वाला यह पहला इस्लामिक देश बन गया पाकिस्तान की फिल्म इंडिस्ट्री को लॉली गुड कहा जाता है जिसमें उर्दू, पस्तो और पंजाबी भाशा में फिल्में बनती हैं एक दिन में सबसे ज़्यादा पेड लगाने का रिकॉर्ड भी पाकिस्तानियों के नाम पर है यहां एक दिन में 7,50,000 पेड लगाये गए थे कस्मीर का 38 प्रतिसर पाकिस्तान के कबजे में है जिसे पाकिस्तान तो आजाद कस्मीर कहता है लेकिन हम उसे पाक अधिकरित कस्मीर कहते हैं क्योंकि आजादी के वक्त एक समझोते के तहत महराजा हरी सेंग ने पूरा जम्मु कस्मी भारत को सौप दिया था संयुक तिरास्ट संग्ण ने 1947 में एक प्रस्ताव पारित किया जिसके तहट कस्मीर से पाकिस्तान की सेना को हटने को कहा गया लेकिन सेना नहीं हटी और इसी दोरान एलो सी तयार हो गई कस्मीर का बटवारा हो गया पाकिस्तान एक बुद्धिमान देश है मगर फ्रस्ताचार और आतंकवाद इसे दीमक की तरह खा रहे हैं जब कभी भी वह इन सबसे बाहर निकलेगा तो दुनिया के शीर सिदेशों में से एक होगा आज के वीडियो में बस इतना है आप पाकिस्तान के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट में जरूर बताए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट क करें लाइक करें और शेयर करें और इस तरह के दिल्चस्ट वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल रिवीलिंग आइसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जैहन बंदे मात्रा हुआ